हेलो बच्चों, कैसे हो? तो आज का हमारा टॉपिक है critical angle and total internal reflection. Critical angle को डिनोट करते हैं हम आईसी से। तो Ray optics चैप्टर पढ़ रहे हैं, आपको पता है, और Ray optics में चल रहा है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो आप अपनी नोटबुक लो और नोट्स बनाने शुरू कर दो। बढ़िया इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बढ़िया न्यूमेरिकल बनते हैं, बढ़िया थ्योरी के क्वेश्चन आते हैं। तो ये टॉपिक समझाने के लिए मैंने पहले से ही देखो एक बड़ा सा इंटरफेस बना दिया। ये क्या है? इंटरफेस। और नीचे है डेंसर मीडियम और ऊपर है रेयरर मीडियम। अगर एग्जाम्पल की बात करें तो डेंसर मीडियम हो गया होगा मान लो एक ग्लास, ग्लास एक डेंसर मीडियम है और एयर एक रेयरर मीडियम है। तो हमें ये पता है जब लाइट मूव करती है डेंसर से रेयरर, ठीक है, डेंसर से रेयरर, तो क्या होता है? तो जो रिफ्रैक्टेड रे है वो अवे फ्रॉम द नॉर्मल चली जाती है। कैसे? देखो ये एक इंसिडेंट रे है, ये देखो ये एक इंसिडेंट रे, फिर से बनाते हैं, हाँ ये इंसिडेंट रे है और ये है एंगल ऑफ इंसिडेंस आई। अब डेंसर से रेयरर गए तो जो रिफ्रैक्टेड रे बाहर निकलेगी वो अवे फ्रॉम नॉर्मल निकलेगी, वो ऐसे, ये आपकी बनेगी ये, सही है। ये हो गया एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ठीक है, ये बात हम पढ़ चुके हैं। और इसमें स्नेल्स लॉ कैसे लगता है ये भी आपको पता है, एक बार बता देता हूं। डेंसर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन टू है, रेयरर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन वन है। और स्नेल्स लॉ लगाने का सबसे अच्छा तरीका है नीचे का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नीचे का एंगल, मतलब जहां का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो वहीं का एंगल ले लो, साइन, साइन एंगल ले लो और दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, यानी N two sine I, N two sine I is equal to N one sine R, N one sine R, ठीक। ये सबसे आसान तरीका है। अब इसमें आप ऐसे लिख सकते हो sine I upon sine R equal to N one upon N two, सही है, पता है आपको ये। अब हम एक काम करते हैं, यहां पर एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ा देते हैं, ठीक। एंगल ऑफ इंसिडेंस हम क्या करेंगे, बढ़ा देते हैं। चलो इस बार स्केल की मदद से बनाएंगे। हमने एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ा दिया, ए, ये हो गया साहब angle of incidence. Now this is I, ठीक है, और ये रिफ्रैक्टेड रे। तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होगा बताओ? नॉर्मल से और ज़्यादा अवे हो जाएगा। पहले ऐसे था, अब भैया ये ऐसे आ जाएगा, बढ़ जाएगा। चलो इसे बढ़ा दो, बढ़ा क्या दो भाई, वो तो बढ़ेगा ही। लो साहब ये बढ़ गया। एंगल ऑफ इंसिडेंस आई है और, और ये हो गया हमारा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर। सही बात आ गई समझ में। अगर हम फर्दर आई की वैल्यू बढ़ा दें, थोड़ी और बढ़ा दें, तो क्या होगा? ऐसी स्टेज आएगी जब ये आर, ये जो रिफ्रैक्टेड रे है, ये इस लाइन को छूने लगेगी और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या हो जाएगा, वो 90 डिग्री हो जाएगा। देखो कैसे, हमने आई थोड़ा और बढ़ा दिया, ये बढ़ा दिया हमने थोड़ा और आई, सही। ये देखो, this is your incident ray. अब क्या होगा, रिफ्रैक्टेड रे इंटरफेस को टच करेगी। टच क्या करेगी, बिल्कुल ऐसे निकल जाएगी। देखो ये, this is your refracted ray, खूब डार्क बना दी मैंने ये, और ये angle of refraction, this is equal to 90 degree. तो जब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री हो जाता है तो एंगल ऑफ इंसिडेंस हो जाता है आई सी, जिसे हम कहते हैं critical angle. Critical angle, सही है, ये बात आपकी समझ में आ गई। यही हमारी डेफिनेशन हो जाती है Critical angle की। मतलब वो, वो एंगल ऑफ इंसिडेंस जिस पे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री होता है वो कहलाता है Critical angle. तो ये डेफिनेशन लिख देते हैं, the angle of incidence corresponding to, corresponding to angle of refraction, angle of refraction, refraction equal to, equal to क्या, equal to 90 degree is called critical angle, Critical angle जिसे हम डिनोट करते हैं आई सी से। ये हो गई इसकी डेफिनेशन। आ गई आपकी समझ में? स्क्रीन पॉज करके नोट डाउन कर लो, कर दे रहा चलो अब पढ़ेंगे total internal reflection. Total internal reflection की कंडीशन कब आती है? अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस और बढ़ा दें, थोड़ा सा और बढ़ा दें हम एंगल ऑफ इंसिडेंस। चलो स्केल लेते हैं, लो साहब थोड़ा और बढ़ा दिया, ये लो, ये हो गया आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस आई। अब क्या होगा बताओ भाई? देखो यहां से तो ये 90 डिग्री हो गया एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। अब क्या होगा? अब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, अब तो रिफ्रैक्शन ही नहीं होगा, अब रिफ्लेक्शन होगा। ये जो इंसिडेंट रे है अब ये डेंसर मीडियम में ही रिफ्लेक्ट कर जाएगी इस तरीके से। ये देखो ऐसे, ये डेंसर मीडियम में रिफ्लेक्ट कर गई और ये हो गया R, angle I is equal to angle R. Now there is no refraction, ठीक है, नो रिफ्रैक्शन। ये क्या लिखा है? नो रिफ्रैक्शन। ये याद रखना बच्चों, जब एंगल ऑफ इंसिडेंस यानी आई Critical angle को क्रॉस कर जाए तो रिफ्रैक्शन नहीं होता, क्या होता है? रिफ्लेक्शन होता है, और उसे हम कहते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ठीक, तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की दो कंडीशंस हैं। वो कंडीशंस दो क्या हैं? पहले तो ये कि light, light should travel from denser medium to rarer medium, पहली बात। और दूसरी कंडीशन ये है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस आई ये Critical angle से बड़ा होना चाहिए। ठीक है, तो ये आप नीचे लिख लो, ये भी रब कर देते हैं। कहाँ है हमारा डस्टर? ठीक, condition for total internal reflection, condition for total internal reflection. ठीक है, समझ गए ना, यहां टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है। पहली है A, light should travel from denser medium to rarer medium. और दूसरी कंडीशन क्या है? दूसरी means condition number B, condition B कि angle of incidence, angle of incidence should be, should be क्या? Greater than, greater than the critical angle, critical angle. तो ध्यान में रखना ये कंडीशन एग्जाम में पूछ ली जाती है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी आती है ये लिखने को, कई बार लिखने को मीन्स मल्टीपल चॉइस आ जाते हैं या मैच द फॉलोइंग आ जाते हैं, इस तरीके से ये कंडीशन याद रखना, ठीक है। ये याद रखना टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में देयर इज नो रिफ्रैक्शन, ठीक। Angle of incidence is equal to angle of refraction. इसका क्या अर्थ हुआ? लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या? लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन क्या? Is valid here, is valid. मतलब जब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है तो law of reflection is valid, सही है। इसे नोट डाउन कर लो बच्चों। एक और खास बात बताने जा रहे हैं आपको, आप ये देखो यहां पर जो प्रोसेस हुआ it is refraction, light refract कर रही है। जब angle of incidence critical angle तक पहुंचा तो जो प्रोसेस हुआ it is called grazing. Grazing means छू के निकल जाना, छू के निकल जाना, किसी चीज को धीरे से छू देना, समझ गए ना। जैसे ये गाल है, धीरे से छू दिया, तो ये रिफ्रैक्टेड रे ने इंटरफेस को छू दिया, इट इज कॉल्ड ग्रेजिंग, ठीक। लिख लो यहाँ, यहाँ लिख लो G R A Z I N G. और एंगल ऑफ इंसिडेंस हम critical angle से भी ज़्यादा कर दें तो ये हो जाता है total internal reflection, total internal reflection. तो इस तरीके से कई बार पूछ लिया जाता है कि जब angle of incidence less than critical angle होता है, दिस इज critical angle, तो प्रोसेस होता है रिफ्रैक्शन, जब angle of incidence equal to critical angle होता है तब होता है ग्रेजिंग, और जब angle of incidence greater than the critical angle हो जाए तब क्या होता है? Total internal reflection. ठीक है, इस बात को लिख लो। अब हम पढ़ेंगे relation between critical angle and refractive index. तो ये आपने नोट कर लिया, मैं इसे हेडिंग को रब कर रहा हूं, ठीक है। जिन्होंने ये नोट नहीं किया वो नोट कर लो, स्क्रीन पॉज करके नोट कर लो, ठीक है। रब कर दें, चलो अब हेडिंग डालते हैं relation between critical angle and refractive index. Relation between critical angle and refractive index. चलो अब हम फिर से स्नेल्स लॉ लगाएंगे। स्नेल्स लॉ लगाने का क्या तरीका है आपको पता लग गया है। लिखो स्नेल्स लॉ, बड़े काम का लॉ है ये। तो नीचे का refractive index multiplied by sine of this, ये क्या है? आई सी, Critical angle, ठीक। इस फिगर को कंसीडर कर रहे हैं, अभी इसको भूल जाओ क्योंकि हम सिर्फ Critical angle की बात कर रहे हैं। तो N two multiplied by sine I C, sine I C equal to N one multiplied by sine ninety, sine ninety, sine ninety क्या होता है? वन। तो ये हो गया आपका sine of I C equal to N one upon N two. देखो ये तो वन रख दिया हमने, एन वन और एन टू यहां नीचे आ गया। अब हम मान लेते हैं, चलो उससे पहले ये क्या हो गया आप देखो, this is refractive index of one with respect to two, क्या हुआ? Refractive index of one with respect to two, clear. इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, sine of I C is equal to one of refractive index of two with respect to one. ये बात भी बिल्कुल सही समझ में आ गई, ये आपस में रेसिप्रोकल होते हैं एक दूसरे के, क्लियर हो गई ये बात भी, बहुत बढ़िया। अब यहाँ लाइन खींच लेते हैं। लाइन इसलिए खींची है, अब हम एग्जाम्पल लेंगे कि डेंसर मीडियम है ग्लास, ग्लास और रेयरर मीडियम है एयर। तो अगर हम स्नेल्स लॉ लगाएं तो देखो साइन ऑफ आईसी क्या हो जाएगा यहाँ, N one is air, N two is glass, तो ऐसे लिख सकते हैं N of air upon N of glass. सही है, कोई परेशानी नहीं। This is equal to refractive index of air with respect to glass. So sine of I C equal to 1 upon refractive index of glass with respect to air. हमने रेसिप्रोकल इसलिए लिया क्योंकि हमें ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है विद रिस्पेक्ट टू एयर, वो होता है थ्री बाय टू। तो आप ये याद रखो, sine of critical angle is equal to 1 of refractive index of denser medium with respect to rarer medium. ये बात समझ में आ गई। तो ये आईसी कैसे निकल सकता है? IC is equal to sine inverse 1 upon N G into A. सही है, ये बात एकदम स्पष्ट। अब ये ऊपर का डायग्राम रब कर देते हैं, ये आपने बना ही लिया है शुरू में ही। अब एग्जाम्पल लेते हैं, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल, जैसे वाटर, ग्लास, डायमंड। उन एग्जाम्पल की मदद से इसकी सिग्निफिकेंस समझेंगे, किसकी, Critical angle की। अब जैसे हमने एक एग्जाम्पल लिया, चलो पहला, दूसरा, तीसरा। पहला लेंगे हम वाटर, दूसरा लेंगे ग्लास, तीसरा लेंगे डायमंड। इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताओ क्या होता है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर के रेस्पेक्ट में ग्लास का होता है 1.5। अभी ग्लास का लेके चल रहे हैं क्योंकि यहाँ ग्लास लिखा है। तो जब ग्लास का 1.5 होता है तो इसका Critical angle इस फॉर्मूले से क्या होगा, यहाँ, यहाँ लिख लो Critical angle. तो आईसी हो जाएगा साइन इनवर्स 1 अपॉन 1.5। इसकी वैल्यू आप देखोगे this equal to sine inverse 1.5 होता है three point three by two, तो ये होगा टू बाय थ्री।
एक बात बच्चों न्यूमेरिकल करते हुए ध्यान में रखना, अंदर ये जो वैल्यू आएगी it should be less than 1, क्योंकि sine inverse it, it is always less than 1। Sine की वैल्यू 1 से कम होती है ना, ये बात याद रखना। अगर ये आपके न्यूमेरिकल में 1 से ज़्यादा आ जाए तो सोच लो आपने कहीं गलती करी है। तो साइन इनवर्स 2/3 होता है अप्रॉक्सीमेटली 42 डिग्री। तो इसका critical angle, ग्लास का, ग्लास का critical angle कितना हो गया, 42 डिग्री। वाटर की अगर हम बात करें तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है 1.33। Critical angle कितना हो जाएगा, साइन इनवर्स 1 अपॉन 1.33, ये आपका निकल के आता है 48.7 डिग्री लगभग। डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है 2.42 और ये critical angle निकल के आता है 24.4। ठीक है, इसका निकालोगे तो ये आ जाएगा साइन इनवर्स 1 अपॉन 2.42। तो आप देख रहे हो जैसे जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ता जा रहा है, यानी जैसे जैसे मीडियम डेंसर होता चला जा रहा है, वैसे वैसे critical angle कम होता जा रहा है, रिड्यूस होता जा रहा है। ये आपकी आज की ऑब्जर्वेशन है। सही है, हो गया क्लियर ये बात? तो इसे नोट डाउन कर लो आप, स्क्रीन पॉज करके रब कर दें। चलो, ये भी हम जानते हैं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो लाइट की वेवलेंथ पे डिपेंड करता है। तो critical angle चूंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड करता है, इसलिए critical angle हर वेवलेंथ के लिए अलग होगा, यानी अलग कलर की लाइट के लिए critical angle अलग होगा, येलो के लिए अलग, ग्रीन के लिए अलग। ठीक है, ये बात समझ में आ गई, इंपॉर्टेंट बात है, लिख लेते हैं। Since, since refractive index, R E F लिख दिया, refractive index depends upon wavelength of light, wavelength of light, therefore Critical angle is different for different wavelength, for different wavelength. Bracket में कलर भी लिख लो। कलर की क्या स्पेलिंग होती है? C O L O U R, कहीं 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 लिखी हुई होती है सी ओ एल ओ आर, कोई बात नहीं, हम हिंदुस्तानी तो ऐसे लिखते हैं, ठीक है, नोट कर लो ये बात। एक चीज और हमने पढ़ी थी, याद दिला देता हूं, न्यूमेरिकल्स में बहुत काम आएगी। Refractive index of glass with respect to air, refractive index of glass with respect to air, ये क्या होती है? Velocity of light in air, सत्य बात, डिवाइडेड बाय क्या? Velocity of light in glass. हम ग्लास और एयर का एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, ग्लास की जगह डायमंड भी हो सकता है, वाटर भी हो सकता है, ठीक, उसी हिसाब से चीजें बदल जाएंगी, पैरामीटर्स चेंज हो जाएंगे। इतने समझदार आप हो, हो ना, वेरी गुड। तो अब ये Critical angle की बात करें तो ये जो आपका sine, sine I C, sine I C, ये क्या हो जाएगा? इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, velocity of light in glass upon velocity of light in air. ये बात ध्यान रखने योग्य है, सही है, इस बात को नोट डाउन कर लो, इसे मिटा देते हैं, ठीक है। अब आप एक एग्जाम्पल देखिए, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। इस एग्जाम्पल में हमें रे डायग्राम बनाना है। इंसिडेंट रे हमें दे रखी है, ये तीन केसेस हैं। ये एक ग्लास है, मान लो ग्लास है, ग्लास भी कई तरीके के होते हैं, और उस ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 2। तीनों सेम टाइप के ग्लास हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 2, और आपको रे डायग्राम बनाना है। क्या बनाना है? रे डायग्राम। लिख लेते हैं साहब, रे डायग्राम।
अब कैसे बनेगा ये मैंने इसलिए लिया है एग्जाम्पल क्योंकि मैंने ऑब्जर्व किया है बच्चे बहुत गलती करते हैं इस तरीके के क्वेश्चंस में। क्वेश्चन सिंपल होते हैं लेकिन बच्चे गलती कर जाते हैं, तो वो मैं बताता हूं क्या होती है गलती। जब हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है इसका, इस ग्लास का, तो वो एयर के रेस्पेक्ट में दे रखा है, refractive index of glass with respect to air. हमें सबसे पहले इसका निकालना चाहिए critical angle, ठीक है, रे डायग्राम बनाने के लिए। तो critical angle क्या होता है? Sine inverse 1 upon refractive index of glass with respect to air. तो ये हो जाएगा साइन इनवर्स 1 अपॉन 2। देखो ठीक है, ये बात तो क्लियर है। साइन इनवर्स 1 बाई 2 क्या होता है? 30 डिग्री। तो critical angle हो गया 30 degree. IC is the critical angle. अब आपको ये देखना है कि ये इंसिडेंट रे critical angle से कम बना रही है एंगल ऑफ इंसिडेंस, या critical angle के इक्वल बना रही है, या critical angle से ज्यादा बना रही है। अब यहां इस केस में बताओ एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना होगा, बताओ, अपनी कॉपी पे लिखो। अब मैं बताऊं, कुछ स्टूडेंट्स क्या है वो ये कहते हैं कि साहब एंगल ऑफ इंसिडेंस 60 डिग्री है, हम्म, जो कि critical angle से ज़्यादा है। वो, वो यही गलती कर देते हैं।
एंगल ऑफ इंसिडेंस
निकालने के लिए सबसे पहले तो ये जो पॉइंट है जहां पर ये रे इस इंटरफेस से टकराई, उस पॉइंट पे एक नॉर्मल प्लॉट करो। हमने ये नॉर्मल प्लॉट कर दिया। क्या प्लॉट कर दिया? नॉर्मल। ध्यान से देखना बच्चों, ये एग्जाम्पल है बहुत अच्छा, एन एन डैश। अब ये इंसिडेंट रे नॉर्मल से जो एंगल बना रही है, that is called angle of incidence. तो ये नॉर्मल से ये वाला एंगल बना रही है। कितना है ये एंगल भाई? ये तो 90 डिग्री है, हम्म, 90 डिग्री है, तो ये कितना हो गया? 90 माइनस 60 यानी 30 डिग्री। तो ये कितना एंगल बना रही है? Critical angle के इक्विवेलेंट। तो इस केस में angle of incidence equal to critical angle. तो यहां क्या होगा? ग्लेजिंग होगी। इस वाले केस में ग्लेजिंग होगी। जो रिफ्रैक्टेड रे है वो इंटरफेस को टच करेगी, तो इस तरीके की रिफ्रैक्टेड रे बनेगी। देखो देखो ये, ये बन गई साहब, दिस इज रिफ्रैक्टेड रे। हम्म, अगर ये इंसिडेंट रे है तो ये रिफ्रैक्टेड रे है और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है 90 डिग्री। आ गई ये बात समझ में? तो यहां क्या हो रही है? ग्लेजिंग।
ये बात आपको क्लियर हो गई। अब आप इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर लोगे। यहां पर एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना होगा, देखो हमने इस पॉइंट पर क्या करा, सबसे पहले नॉर्मल ड्रॉ करा। लो साहब ये नॉर्मल ड्रॉ हो गया, ठीक है, एन एन डैश, हम्म, ये 58 है, तो ये एंगल कितना होगा भाई, ये 90 है ये वाला, ठीक, ये एंगल 90 है, तो ये एंगल हुआ 90 माइनस 58 विच इज 32 डिग्री, 32 डिग्री हुआ। तो इसका मतलब angle of incidence is greater than critical angle. जब angle of incidence critical angle से ज्यादा होता है तो क्या होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, ठीक, और लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन इसमें लगता है। तो रे कैसे जाएगी, ऐसे, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाएगा और रे ऐसे जाएगी, ठीक। This is your reflected ray, this is your incident ray, और ये एंगल कितना होगा बताओ, this is angle of refraction, ये भी होगा 32 डिग्री। कितना, 32। 32 डिग्री क्यों होता है, angle of incidence equal to angle of refraction, law of reflection यहां वैलिड होता है। तो आपने देखा मिरर के बगैर ही रिफ्लेक्शन हो रहा है when angle of incidence is greater than critical angle. तो यहां क्या होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अब आप थर्ड एग्जाम्पल देखो बच्चों, थर्ड एग्जाम्पल में आप फिर से यहां एक नॉर्मल प्लॉट करो, ये बना दिया साहब हमने एक और नॉर्मल, एन एन डैश। अब ये एंगल कितना होगा, this is angle of incidence, और ये होगा 90 minus 65 which is equal to how much, 25। बिल्कुल सही बताया, 25 डिग्री। अब ये Critical angle से कम है, Critical angle 30 है, ये क्रिटिकल से कम है, तो यहां रिफ्रैक्शन होगा और लाइट जा रही है डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम, क्योंकि ये ग्लास है और बाहर एयर है, तो डेंसर से रेयरर जाती है तो अवे फ्रॉम द नॉर्मल। अगर ये सीधी जाती तो ऐसे चली जाती, लेकिन ये नॉर्मल से हटके जाएगी, यानी 25 से बड़ा एंगल बनाएगी। ये चली गई आपकी, और ये हो गया एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ये रिफ्रैक्टेड रे, ये इंसिडेंट रे। तो यहां पर क्या हो रहा है, रिफ्रैक्शन।
तो इस तरीके से ये तीनों केस आपको क्लियर हो जाने चाहिए और मेरे ख्याल से इस एग्जाम्पल से क्लियर हो गए होंगे। इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल आता है, कंसेप्ट क्लियर है तो न्यूमेरिकल इजी है। सही है बच्चों? तो आप इसे ध्यान से देखो, समझो, नोटबुक में ये तीनों केसेस उतार भी लो, कॉपी कर लो। ठीक है, आज के लिए इतना बहुत है, चलते हैं फिर, बाय, बेस्ट ऑफ लक।